सभी को नमस्कार। आपके अपने YouTube channel hello panchayat में आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत है, अभिनंदन है। हम आज हमारी पंचायतों के लिए उपयोगी, हमारी Panchayat के निर्वाचित प्रतिनिधियों और प्रशासनिक अमले के लिए उपयोगी एक बहुत ही महत्वपूर्ण विषय पर आपके साथ चर्चा करेंगे। हमारे साथ बने रहिए। देखिए, आज का हमारा विषय है madhya pradesh की पंचायतों में भवन अनुज्ञा या बिल्डिंग परमिशन के क्या प्रावधान है और क्या प्रक्रिया है, मतलब किन प्रावधानों के तहत और किस प्रक्रिया के तहत madhya pradesh की पंचायतों में भवन अनुज्ञा या बिल्डिंग परमिशन देने की कार्रवाई की जाती है। आज के इस वीडियो में हम इन्हीं सारे विषयों पर अपनी बात को आपके साथ साझा करने की कोशिश करेंगे। आपसे ये अनुरोध है कि इतना महत्वपूर्ण विषय और इसके प्रावधान इतने विस्तृत हैं कि आज का वीडियो थोड़ा सा लंबा रहेगा। यदि आप इस, इस विषय पर एक अपना विचार तैयार करना चाहते हैं, एक अपना मानस तैयार करना चाहते हैं, तो आपसे अनुरोध है कि आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें। तो हम बात कर रहे हैं कि स्थानीय निकाय भवन निर्माण की परमिशन या भवन अनुज्ञा देते हैं। शहरी क्षेत्र में क्लियर है कि जो शहरी क्षेत्र के स्थानीय निकाय होंगे उनका जो प्रकार होगा वो देंगे, लेकिन ग्रामीण क्षेत्र में बिल्डिंग परमिशन का अधिकार किसके पास है? तो हम पाते हैं कि हमारे madhya pradesh के ग्रामीण क्षेत्रों में ग्राम पंचायतों के पास भवन निर्माण की अनुज्ञा या बिल्डिंग परमिशन देने का अधिकार प्राप्त है। अब प्रश्न ये पैदा होता है कि gram panchayat को ये अधिकार कहाँ से प्राप्त होते हैं, मतलब वो कौन सी व्यवस्था है जो ग्राम पंचायतों को भवन अनुज्ञा के अधिकार प्रदान करती है। अभी तक ये स्पष्ट हो गया कि madhya pradesh में पंचायतों में gram panchayat को ही भवन अनुज्ञा या बिल्डिंग परमिशन देने की शक्ति प्राप्त है। अब उसे वो शक्ति प्राप्त कहाँ से हो रही है, वो कहाँ से वो शक्ति प्राप्त कर रही है? शक्ति का स्रोत है madhya pradesh Panchayat राज ग्राम स्वराज अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे का अध्याय छह। अध्याय छह में पहला जो पार्ट है वो पंचायतों का कृत्य है और दूसरा जो पार्ट है वो पंचायतों की शक्तियां हैं। तो जो दूसरा पार्ट है निरंतरता में लिखा हुआ है, उसके अंदर धारा पचपन का उल्लेख है और धारा पचपन में प्रावधान है भवनों के परिनिर्माण पर नियंत्रण। तो Panchayat को ये शक्तियां हमारे अधिनियम के तहत प्राप्त हैं। अब हम देखते हैं कि धारा पचपन इसमें क्या स्थापित करती है। अब हम धारा पचपन के प्रावधानों पर एक नज़र डालते हैं। तो सबसे पहले तो यह प्रावधानित किया गया है कि gram panchayat की लिखित अनुमति के बिना उस gram panchayat क्षेत्र का कोई भी नागरिक किसी प्रकार के अपने भवन का ना तो निर्माण करेगा, ना सुधार करेगा, ना उसको दोबारा से बनाएगा। इसके साथ में यह भी प्रावधानित किया गया है कि अगर वो व्यक्ति लिखित में अपना आवेदन देता है कि साहब मुझे बिल्डिंग की परमिशन चाहिए या भवन अनुज्ञा चाहिए, और यदि gram panchayat 45 दिन के अंदर उसके उस आवेदन पर किसी प्रकार से कोई निर्णय नहीं करती है तो यह मान लिया जाएगा कि उसको बिल्डिंग परमिशन दे दी गई है। इसके साथ में यह भी व्यवस्था की गई है कि भाई अगर कोई व्यक्ति जिसको बिल्डिंग परमिशन दी गई है, अगर वो परमिशन से हटके कुछ काम करता है या उसका उल्लंघन करता है तो gram panchayat उसको ये कह सकती है कि भाई आप अपने काम को रोक दो या उसको काम को गिराने तक के लिए भी कह सकती है। इसके लिए gram panchayat उसको नोटिस देगी और अगर gram panchayat के नोटिस दिए जाने के बाद में 30 दिन के अंदर भी अगर वो व्यक्ति नहीं अपने उस काम को रोकता है, गिराता है, तो gram panchayat उस काम को, उसके गिराने के काम को खुद कर सकती है और उस पर जो व्यय होगा वो संबंधित व्यक्ति से वसूला जाएगा। इस तरह से ये व्यक्ति यहाँ डिफॉल्टर हो जाता है। अब जो व्यक्ति यहाँ डिफॉल्टर हो जाता है उसके खिलाफ भी कार्रवाई का प्रावधान इसी धारा 55 में किया गया है। वो कहता है कि भाई gram panchayat जो विहित प्राधिकारी है उसके जाकर के उसके खिलाफ अभियोजन या प्रकरण दर्ज कराएगी और प्रकरण दर्ज होने के बाद में अगर वो व्यक्ति पर सिद्ध हो जाता है कि हाँ इसने बिल्डिंग परमिशन की प्रक्रिया से हट करके कार्रवाई की है, तो फिर उसके उस पर जो छह माह तक का उसको कारावास हो सकता है और उसको जुर्माने से भी दंडित किया जा सकता है। तो इसमें एक और व्यवस्था दी गई है कि भाई अगर वो व्यक्ति gram panchayat के निर्णय से या gram panchayat द्वारा दिए गए नोटिस से असंतुष्ट होता है तो फिर वो अपील भी कर सकता है। तो इस प्रकार धारा 55 बड़े सुंदर तरीके से gram panchayat की शक्तियाँ निर्धारित करती है, gram panchayat की सीमाएँ निर्धारित करती है, आम नागरिकों की भी एक सीमा निर्धारित करती है और उसका अपील का अधिकार भी निर्धारित करती है। तो हमको जैसे ही हम भवन अनुज्ञा की कार्रवाई करने की तरफ जाते हैं तो धारा 55 के इन प्रावधानों को अपने चिंतन में अवश्य सम्मिलित करना चाहिए। अब हम आगे बढ़ते हुए पहुँच जाते हैं कि भाई धारा 55 ने एक व्यवस्था दे दी या वो व्यवस्था क्रियान्वित कैसे होगी। तो जो हमारा madhya pradesh Panchayat राज एवं ग्राम स्वराज अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे है, उसने एक प्रक्रिया निर्धारित की है और वो प्रक्रिया कहाँ निर्धारित की है? gram panchayat भवनों के परिनिर्माण तथा विस्तार पर नियंत्रण उपविधियाँ। थोड़ा नया शब्द होगा आपके लिए कि उपविधियाँ क्या है और इतने महत्वपूर्ण धारा 55 के प्रावधानों को उपविधि के रूप में क्रियान्वित करने की बात हो रही है। तो अब हमें जानने की कोशिश करते हैं कि जो उपविधियाँ हैं ये नियमों, नियम है या नियमों से कुछ अलग है? तो देखिए, यहाँ थोड़ा सा आप सभी का हम ध्यान चाहेंगे कि हमारा जो Panchayat अधिनियम है उसमें एक पार्ट है जिसके अंतर्गत धाराएँ हैं, उसी के साथ उसकी कुछ अनुसूचियाँ लगी हुई हैं धाराओं के साथ में। फिर उन धाराओं से संबंधित जो प्रावधान है उनको क्रियान्वित करने के लिए नियम बने हैं। तो नियम जिस दिन से बनते हैं उस दिन से वो लागू हो जाते हैं। धाराएँ तो जिस दिन से अधिनियम पारित हुआ उसी दिन से प्रभावी है। उपविधियाँ फिर क्या है? तो हमारे अधिनियम में आदर्श उपविधियों के नाम से कुछ उपविधियों को सम्मिलित किया गया है और आदर्श उपविधियों को लागू करने की अपनी एक शर्त होती है। क्या शर्त होती है? देखिए, नियम तो उसी दिन से लागू हो जाता है जिस दिन से वो उसका अंतिम प्रकाशन होता है। आदर्श उपविधियों को लागू कैसे किया जाता है? प्रत्येक आदर्श उपविधि को ग्राम Panchayat को अंगीकृत या एडॉप्टेड करना होता है। तो आदर्श उपविधियाँ स्वीकार करना या एडॉप्ट करना या अंगीकृत करना ग्राम Panchayat के ऊपर छोड़ दिया गया है। ग्राम Panchayat उसको अंगीकृत करती है, फिर वो ग्राम Panchayat क्षेत्र में वो लागू हो जाती है। अब अंगीकृत करने की प्रक्रिया, एडॉप्ट करने की भी अपनी एक प्रक्रिया होगी। जी हाँ, अब अपन एक नजर इस पर डालते हैं। देखिए, ये प्रारूप है जो हर एक उपविधि, जो आदर्श उप, जो उपविधियाँ हैं, हर आदर्श उपविधि के प्रारंभ में ये प्रारूप दिया हुआ है। क्या? जैसे उदाहरण के तौर पर हम देखते हैं कि इसमें बिल्कुल इस तरीके से उसको अडॉप्ट करने के लिए इस प्रारूप को भरना होता है कि इन उपविधियों का नाम, संक्षिप्त नाम, ठीक है, यहाँ पर ग्राम Panchayat का नाम आ जाएगा। क्या आएगा उदाहरण के तौर पर संक्षिप्त नाम में यहाँ पर ग्राम Panchayat का नाम लिखिए, जो भी ग्राम Panchayat का नाम आएगा, ग्राम Panchayat के बाद उसके भवनों का, उसका विधि, उपविधि का नाम आ गया, या उपविधियों के अंगीकृत किए जाने वाले वर्ष का उल्लेख। तो इसमें आएगा कि ग्राम Panchayat सुल्तानपुर के द्वारा ग्राम Panchayat भवनों के पुनर्निर्माण तथा विस्तार पर नियंत्रण उपविधियाँ 2023 है। ठीक है, तो हर ग्राम Panchayat को जितनी भी उपविधियाँ दी हुई हैं, सारी उपविधियों को इसी तरीके से एडॉप्ट करना होता है। अब हम पहुँच गए हैं अपने आज के वीडियो के अगले यानी क्रियान्वयन की प्रक्रियाओं को समझने की तरफ। अभी तक हमने देखा कि बिल्डिंग परमीशन या भवन अनुज्ञा संविधान हमारे अधिनियम के धारा 55 में है।
आदर्श उपविधियों में है, आदर्श उपविधियों को कैसे अंगीकृत किया जाता है। अब उसी आदर्श उपविधि के आगे बढ़ते हुए हमें देखते हैं कि आदर्श उपविधि भवन अनुज्ञा या बिल्डिंग परमिशन से संबंधित विषय वस्तुओं को कैसे परिभाषित करती है। ये सबसे पहले भवन, मतलब भवन से उसका आशय क्या है जब आदर्श उपविधि के अंदर जाते हैं तो देखिए यहाँ बताने की कोशिश की गई है कि एक झोंपड़ी हो, एक पक्का मकान हो या छप्पर, माने जो हमारा उसमें भाषा लिखी हुई है वो सायवाना लिखी है। जब इसको अपन थोड़ा विस्तार से देखते हैं, छप्पर या ओसरा जिसको कहते हैं, या दीवारें, बरामदे, चबूतरे, मकान की कुर्सी, दरवाजे, सीढ़ियाँ, उसी प्रकार की अन्य वस्तुएं, ये सब भवन के अवधारणा में सम्मिलित की गई है। लेकिन ये भी साथ में स्पष्ट किया गया है कि अगर कोई उत्सव है, त्योहार है, मेला है और उस समय अगर कोई अस्थायी तंबू या अस्थायी संरचना निर्मित की गई, जैसे कि मान के चलिए कोई सर्कस आता है मेले में या मंदिर में कोई या धार्मिक स्थल पर कोई कार्यक्रम हो रहा है और वहाँ एक बड़ा चबूतरा बनाया गया, तो उस तरीके की जो संरचनाएं हैं उनको बिल्डिंग या भवन के अंतर्गत सम्मिलित नहीं किया गया है। इसके बाद परिवर्तन को भी परिभाषित किया गया है। देखिए परिवर्तन को भी परिभाषित किया गया है कि भाई जो दो तरीके का परिवर्तन है, तो उसका यूज चेंज हो रहा हो, बोला तो एक व्यक्ति घर में रह रहा था, वो उसमें वो दुकान की तरह या व्यवसायिक यूज करना चाहता है, दूसरा उसके वो संरचना परिवर्तन करना चाहता है। तो इस प्रकार के भवन के निर्माण या इस प्रकार के संरचनाओं में परिवर्तन, तो ये हमारे लिए आदर्श उपविधि के तहत भवन अनुज्ञा या बिल्डिंग परमिशन की श्रेणी में आता है। अब हम इसके आगे बढ़ते हुए देखते हैं कि किसी भवन का निर्माण या पुनर्निर्माण से क्या मतलब है। देखिए हमारे अधिनियम के अंतर्गत दी गई व्यवस्थाओं की खूबसूरती देखिए, बशर्ते आप उसको उस भावना के साथ पढ़ने के प्रयास करें, और हमारा भी आज ये प्रयास है कि हम उसको समझें और फिर आपके साथ साझा करके हम लोग एक, एक, एक व्यापक समझ उन व्यवस्थाओं के प्रति विकसित कर सकें। तो किसी भवन का निर्माण या पुनर्निर्माण से मतलब क्या है कि किसी भवन का किसी दीवार, दीवार, बरामदा, चबूतरा, मकान की कुर्सी, दरवाजे, सीढ़ी, उसी के समान निर्माण, चाहे भवन का भाग हो या ना हो, कोई परिवर्तन, परिवर्तन या सन्निर्माण। देखिए जब परिवर्तन माने उसको चेंज किया, परिवर्तन और सन्निर्माण, इसको ये शब्द तो थोड़े से मुश्किल से लगते हैं, लेकिन ये सीधे सीधे वहीं के बाद है, किसी प्रकार की संरचना का परिवर्तन हमारे इसके अंतर्गत कवर होता है। इसके बाद वो नीचे कह रहे हैं ऐसे किसी भवन का जो मूलतः मानव निवास के लिए निर्मित नहीं किया गया था और उसे मानव निवास के स्थान के रूप में परिवर्तित करना चाहते हैं, जैसे खलिहान बनाया होगा या उन्होंने पशुओं के रखने के लिए कोई व्यवस्था बनाई होगी और उसको अब वो मानव निवास के रूप में परिवर्तित करना चाहते हैं।
इसके बाद दो स्थान या दो अलग अलग मकान थे, दोनों को मकान को मिला करके एक साथ बनाना चाहते हैं। और इसके बाद में यहाँ एक बहुत मूल चीज है, किसी भवन में ऐसा परिवर्तन, ध्यान दीजिएगा, किसी भवन में ऐसा परिवर्तन जिसका प्रभाव उस भवन के जल निकास या स्वच्छता व्यवस्था में परिवर्तन होता हो या उसकी सुरक्षा पर व्यापक रूप से प्रभाव डालते हो। ये काफी कुछ एक कॉमन सेंस के साथ चीजों को समझने की भी है, लेकिन यहाँ एक विशेष ध्यान रखने की आवश्यकता है कि इन सारी चीजों को हम निष्पक्ष और निरपेक्ष रूप से समझें। इसमें किसी प्रकार से हम अपने पूर्वाग्रहों के साथ किसी विशेष के लिए विशेष प्रकार से इसको समझने या इस पर क्रियान्वित करने की कोशिश ना करें। अब इसके बाद वो बोलते हैं किसी भवन का निर्माण या पुनर्निर्माण से मतलब मतलब उसका अभिप्राय क्या है, मीनिंग क्या है। तो किसी भवन में किन्हीं कमरों, भवनों, संरचनाओं को परिवर्तन करना, अब ये बहुत महत्वपूर्ण चीज है। किसी दीवार में जो किसी सड़क या ऐसी भूमि से जो कि दीवार के स्वामी की ना हो, लगू लगी हुई हो और ऐसी सड़क या भूमि पर खुलने वाले द्वार का निर्माण बहुत कॉमन प्रैक्टिस है। एक सामान्यतः होता है कि भाई हमारा घर था, पहले बड़ा था, उसमें एक दरवाजा था, अब हम उसमें एक और दरवाजा करना चाहते हैं, वो दरवाजा किस तरफ जा रहा है। देखिए यहाँ पर वो कह रहे हैं कि किसी अगर वो इस ये दरवाजा किए जा रहा है ऐसी भूमि जो कि दीवार के स्वामी की ना हो, उससे लगी हुई या सड़क हो, तो वो उसके लिए परमिशन लेने की आवश्यकता होगी। किसी स्थल पर नए भवन का निर्माण करना, भले उस पर पहले से भवन बनाया गया हो, पहले से भवन बना था, उस भवन को या तो नष्ट हो गया या उसको कुर्सी लेवल तक तोड़ दिया गया, लेकिन फिर से बना रहे हैं तो बिल्डिंग परमिशन की आवश्यकता होगी। अगर पहले परमिशन ली थी और टूट गया है, दोबारा बना रहे हैं, तब भी बिल्डिंग परमिशन की आवश्यकता होगी। एक प्रकार के अधिभोग का दूसरे प्रकार के अधिभोग परिवर्तन, अधिभोग माने उसका यूज, इससे शहरी क्षेत्र में लैंड यूज बोलते हैं जनरली, कि कमर्शियल है या रेजिडेंशियल है, तो उस तरीके से व्यवसाय क्या आवासीय, जब उसका भूमि का उपयोग या उस भवन का उपयोग परिवर्तित होता है तो ये हमारे लिए इस श्रेणी में आएगा, किसी भवन का निर्माण या पुनर्निर्माण। मतलब इसके अंतर्गत आने का मतलब है कि वो भवन अनुज्ञा या बिल्डिंग परमिशन की उपविधियों के तहत संचालित होगा, गवर्न होगा। अब हमारा एक्ट के अंतर्गत बहुमंजिला भवन और भूखंड दोनों को परिभाषित किया गया है, क्योंकि अब जो विस्तार हो रहा है, शहर का विस्तार हो रहा है और gram panchayat क्षेत्र में हो रहा है, तो बहुमंजिला भवन की वहाँ निर्माण हो रहा है। तो बहुमंजिला भवन किसे कहा गया है हमारी उपविधियों में? जो चार मंजिल से अधिक हो या जिनकी ऊंचाई बारह मीटर से अधिक हो। तो ऐसे कोई मकान, ऐसे भवन इस श्रेणी में आएँगे और बहुमंजिला भवन कहलाएँगे। भूखंड, भूखंड से मतलब है कि ऐसी भूमि से जिस पर भवन बना हो या बनाया जाने वाला हो और उसमें ऐसे भवन के साथ बचाकर रखी जाने वाली भूमि, जैसे अगर मान के चलिए किसी के एक हजार स्क्वायर फीट का प्लॉट है, उस प्लॉट में वो 500 स्क्वायर फीट में बना रहा है, तो भूखंड जो काउंट होगा या जो जोड़ा जाएगा वो पूरे एक हजार स्क्वायर फीट के ऊपर जोड़ा जाएगा।
अब भवन निर्माण के लिए आवेदन तथा फीस का भुगतान बहुत महत्वपूर्ण बिंदु है कि कोई भी व्यक्ति gram panchayat की लिखित मंजूरी के बिना किसी प्रकार के भवन का निर्माण प्रारंभ नहीं करेगा, ये पूरी तरह से स्पष्ट है। यदि कोई व्यक्ति भवन का निर्माण करना चाहता है या पुनर्निर्माण करना चाहता है या उसको जो अभी शुरू में देखा अपन ने कि उपभोग में परिवर्तन करना चाहता है, तो वो gram panchayat को एक लिखित में आवेदन देगा और उस लिखित में जो आवेदन देगा उसके साथ में वो जो करने वाला है उसका एक पूरा प्लान होगा कि क्या कहाँ कितना निर्माण करेगा, कहाँ उसके पानी का निकास होगा, कहाँ उसका दरवाजा होगा। तो सर्विस प्लान का मतलब है कि जो उसके अंदर जो हम लोग सर्विसेज माने उसको पेयजल और उसको बिजली, उसकी साफ सफाई, उसका ड्रेनेज, ये सारी चीज़ें, और उसके साथ वो स्वामित्व का है ना, उसके जो ज़मीन उसका मालिकाना हक है उसके कागज़ लगाएगा और फिर वो चार प्रतियों प्रस्तुत करेगा gram panchayat को। अब एक बहुत महत्वपूर्ण चीज़ है कि कोई भी आवेदन पत्र तब तक वैध नहीं माना जाएगा जब तक कि आवेदन पत्र के, के साथ में gram panchayat को जो फीस दी गई है उस फीस की रसीद ना लगाई जाए। तो यहाँ जाकर के हम gram panchayat के साथ उसके वित्तीय संसाधनों को भी बढ़ाने की तरफ हमारी ये व्यवस्था सहायक हो सकती है। हमारी आदर्श उपविधि जो है बिल्डिंग परमिट संबंधित, उसी के अंतर्गत एक व्यवस्था ये दी गई है कि madhya pradesh भूमि विकास नियम उन्नीस सौ चौरासी का लागू होना। यहाँ हम केवल संक्षेप में बात करेंगे कि जो madhya pradesh भूमि विकास नियम उन्नीस सौ चौरासी है उसके अंतर्गत Panchayat क्षेत्र, शहरी क्षेत्र, निवेश क्षेत्र, इस तरीके से पूरे एरिया को बांटा गया है। जैसे अगर हम उदाहरण के तौर पर देखें कि यह एक नगर पालिका, नगर निगम या एक नगर परिषद क्षेत्र है, इसके आस यहाँ ये हमारा Panchayat का क्षेत्र है पूरा। तो इसमें परिभाषित किया गया है कि ये जो नगर नगर जो नगरीय निकाय है उसके आसपास का कुछ एरिया होगा जो कहलाएगा निवेश क्षेत्र। तो यहाँ पर यह प्रावधान किया गया है कि निवेश क्षेत्र और किसी नगरीय स्थानीय निकाय की अधिकारिता में आने वाले भाग को अपवर्जित करते हुए, जैसा कि madhya pradesh नगर तथा ग्राम निवेश अधिनियम उन्नीस सौ तिहत्तर की धारा तेरह के उपबंधों के अधीन यथा अधिसूचित किया गया है, लागू होंगे। ठीक है, अब क्या हो रहा है कि जो निवेश क्षेत्र होगा उस निवेश क्षेत्र में हमारे जो ये वाले जो उपविधियां हैं उससे विभिन्न, उससे पृथक या उससे हट के जो ये इस, इस का, इस वाले धारा के जो अधिनियम के जो उपबंध हैं वो उस पर लागू होंगे। मतलब हमको ध्यान रखना है कि जो ऐसी हमारी ऐसी gram panchayat है जो नगर पालिका, नगर Panchayat या नगर परिषद एरिया के साथ में जुड़ी हुई है या उसकी एक, एक निश्चित सीमा है जो इसके अंतर्गत परिभाषित है उसमें दी गई है, उनको भवन अनुज्ञा या बिल्डिंग परमीशन देते समय इस दूसरे प्रावधानों की तरफ भी नजर रखनी होगी। अब देखिए, मैंने आवेदन दे दिया gram panchayat को कि भाई मैंने मैं अपने भवन का निर्माण करना चाहता हूँ, चेंज करना चाहता हूँ, एक मैंने नक्शा लगा दिया। अब gram panchayat में sarpanch साहब है, sachiv जी है, रोजगार सहायक है। अब उनको उसके आवेदन पत्र विचार करना है, विचार करने के लिए उनको उस तकनीकी ज्ञान की आवश्यकता होगी, तो हमारी उपविधि भवन अधिकारी की अवधारणा प्रतिपादित करती है। वो कहती है कि उस gram panchayat की प्रकृति के अनुसार भवन अधिकारी की व्यवस्था होगी, जो gram panchayat को सहायता करने के लिए निम्न प्रवर्गों में से एक भवन अधिकारी नियुक्त किया जाएगा। ठीक है, तो इसमें क्या हो रहा है कि ये जो श्रेणियां हैं ना, का, खा, गा और घा, ये उस gram panchayat की प्रकृति या कार्य की प्रकृति के हिसाब से। पहला वाला जो वो कहते हैं कि madhya pradesh नगर तथा ग्राम निवेश अधिनियम उन्नीस सौ तिहत्तर के अधीन अनुसूचित निवेश क्षेत्र की सीमा, जो अभी इसके पिछले हम आपको देख रहे थे, उसमें अगर कोई निर्माण की बात होगी तो उसमें ये होंगे भवन अधिकारी। और उसके बाद जो इससे अलग पंचायतें होंगी, मतलब जो इसमें नहीं है काम है, जो कह रहे हैं खंड काम वर्णित से भिन्न और इधर भी खंड, तो वो हो जाएगी हमारा आरईएस का असिस्टेंट इंजीनियर सहायक यंत्री से कम नीचा व्यक्ति नहीं होना चाहिए। इसके बाद में ये कह रहे हैं कि जो का और खा दोनों से वर्णित से भिन्न ग्रामीण क्षेत्र माने, और उसमें भी भवन की श्रेणी रख दी है कि दो से अधिक मंजिल के भवन के लिए भी आरईएस के जो सहायक यंत्री है वो होंगे। इसके बाद में जो घा श्रेणी है वो कहते हैं का और खा में वर्णित भिन्न क्षेत्र में दो मंजिला, मतलब टोटल मिला की व्यवस्था दो तरह की है, दो मंजिला भवन और दो मंजिला भवन से पृथक। यहाँ भी ग्रामीण यांत्रिकी सेवा के यहाँ पर है उपयंत्री। ठीक है, ये विशेष ध्यान देने की आवश्यकता। और ये है परंतुक, परंतुक को आप पढ़िएगा, परंतुक में लिखा हुआ है कि किस मिट्टी की दीवार या मिट्टी के गारे तथा स्थानीय सामग्री से आवासीय प्रयोजन हेतु बनाए जाने वाले 125 वर्ग मीटर से कम के निर्मित क्षेत्र के मकान के लिए आवेदन को भवन अधिकारी से परीक्षण कराने की आवश्यकता नहीं होगी। तो ये एक व्यवस्था उपविधि में gram panchayat के पास होने वाले प्रस्ताव की तकनीकी रूप से परीक्षण करने के लिए बनाई गई है, इसका हमको पालन करने का प्रयास करना चाहिए। अब देखिए, जो परमिशन दी जा रही है उसके संबंध में दो बातें हैं कि जो बहुमंजिला भवन है उनकी परमिशन, बहुमंजिला भवन की परिभाषा भी हम लोगों ने थोड़ी देर पहले देखी थी। बहुमंजिला भवन की जो परिभाषा है वो madhya pradesh भूमि विकास जो नियम है, एक्चुअल में ये नियम आएगा उन्नीस चौरासी के नियम चौदह के अधीन गठित जो जिला स्तरीय समिति है वो जब तक क्लियरेंस नहीं देगी तब तक बहुमंजिला भवन की बिल्डिंग परमिशन जारी नहीं की जाएगी। और इसके बाद जो gram panchayat को स्वयं देनी है तो gram panchayat क्या कर सकती है कि उसके पास जो परमिशन के लिए कागज आए हैं या जो व्यक्ति का आवेदन आया उस आवेदन के ऊपर विचार करेगी, उसको स्वीकृत करेगी। और अगर स्वीकृत नहीं करती और उसको लगता है कि नहीं इसमें भवन अधिकारी वगैरह की टीप आने के बाद कि भाई कुछ परिवर्तन की आवश्यकता है, तो फिर वो उस व्यक्ति को बोलेगी कि भाई आप अपने काम को अभी आगे ना बढ़ाएँ जब तक कि और हमारी चीज़ें क्लियर ना हो जाएँ। तो जब तक समाधानप्रद रूप से वो संतुष्ट ना हो जाए gram panchayat, तब तक वो व्यक्ति अपने भवन का निर्माण करने की दिशा में आगे नहीं बढ़ सकता है। देखिए, अब हमारी उपविधि ये व्यवस्था भी स्थापित करती है कि ऐसे विषय जिनके लिए बिल्डिंग परमिशन की आवश्यकता नहीं है वो कौन से होंगे। देखिए, हमारी उपविधि अब वो व्यवस्था भी स्थापित करती है कि ऐसे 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 संरचना में ऐसे परिवर्तन जिनके लिए बिल्डिंग परमिशन की आवश्यकता नहीं होगी। तो इसको हमने एक और दो दो भागों में समझाने की कोशिश की गई है। उसमें पहला जो भाग है वो कह रहा है कि किसी भवन में किए जाने वाले ऐसे परिवर्तन जिनमें सामान्य भवन अपेक्षाओं, मतलब सामान्य रूप से जैसा हमें सोचा जाता है, संरचनात्मक स्थायित्व और आग से सुरक्षा संबंधी अपेक्षाओं का इन उपविधियों के उपबंधों से अन्यथा उल्लंघन ना होता हो। अगर ये चीजें नहीं होती हो तो अब ये जो का से लेकर के ठा तक है वो उसके लिए बिल्डिंग परमिशन की आवश्यकता नहीं होगी। अब हम एक एक से जल्दी से इसको पढ़ देते हैं। निश्चित तौर पर आपको कुछ कम इसमें हो सकता है स्पष्ट दिखाई ना दे, तो मैं आपको अभी इसमें हम लोग पढ़ के एक एक से चर्चा करते हैं। का बोलता है किसी खिड़की या दरवाजे या रोशनदान को खोलने तथा बंद करने का, खा आने जाने की दरवाजों की व्यवस्था करना, ग पार्टीशन लगाना, घा नकली छत माने फॉल सीलिंग करना, ड उद्यान लगाना और गार्डन बनाना, पुताई काम, पेंट कराना, खपरेल को फिर से बनाना, छत की मरम्मत, प्लास्टर करना, जोड़ाई का काम जो सामान्य रूप का है, फर्श को दोबारा से बनाना, अपनी स्वयं की भूमि पर धूप से बचाव के लिए कोई फैब्रिकेशन का साइट बनाना, उसके बाद भूकंप या अन्य प्राकृतिक आपदाओं से क्षतिग्रस्त जो भवन हो गया उसको ठीक करना। तो उसके जो कि वो प्राकृतिक आपदा से हुए हैं तो यहाँ पर व्यवस्था दी गई है कि भाई आप ऐसी क्षति के पहले जैसी संरचना थी वैसी आप बना लो, उसके लिए बिल्डिंग परमिशन की आवश्यकता नहीं होगी। इसके साथ ही नंबर दो पर देखिएगा ये व्यवस्था दी गई, केंद्र सरकार या राज्य सरकार या किसी स्थानीय प्राधिकारी द्वारा किसी कार्य का क्रियान्वयन, जैसे का लिख रहा है कोई राजमार्ग, सड़क, सार्वजनिक सड़क के रख रखाव, मतलब जो सार्वजनिक चीजें हैं सरकारी संस्था सरकारी एजेंसी द्वारा की जा रही हैं, उसमें सड़क है, गाँव में खा में आप देखिए नाली और पाइप है, केबल है, टेलीफोन है, इनमें और इसमें एक आवश्यकता नहीं होगी, लेकिन इसमें परंतु देखिए, परंतु ऐसा कोई कार्य जिसमें किसी सड़क का खोदा जाना है gram panchayat को पूर्व सूचना दिए बिना प्रारंभ नहीं किया जाएगा। ऐसी भूमि को पूर्व अवस्था में लाने के लिए होने वाले व्यय का संदाय gram panchayat को किया जाएगा। तो ये चीज अगर आप आदर्श उपविधि के तौर पर इस Panchayat अंगीकृत करती है तो ये जो परंतु के बाद का हिस्सा है ये अत्यंत ही महत्वपूर्ण है, जिससे कि कोई भी एजेंसी अगर कार्य करती है तो वो पुनः उसी स्थिति में या तो स्वयं लाएगी उस सड़क को या उस मार्ग को या फिर gram panchayat के माध्यम से उसको धन उपलब्ध करा करके करेगी। इसके बाद में इसका जो तीसरा हिस्सा है कृषि भूमि पर कृषि की उन्नति के लिए सामान्य क्रिया में कोई भी निर्माण किया हो, पक्का भवन सम्मिलित, लेकिन एग्रीकल्चर के लिए अगर स्टोरेज के लिए जो उन्होंने अपने खेत में अगर कुछ बनाया हुआ है या खलिहान बनाया हुआ है तो उसको। इसके बाद कृषि भूमि तक पहुँचने के लिए जो सड़क बनाई जाती है उसके लिए भी किसी प्रकार से परमिशन की आवश्यकता नहीं होगी। अब इसके लास्ट में लिखा है कुछ स्थानों पर बिल्कुल भी अनुमति नहीं दी जाएगी। देखिए हमारे व्यवस्था जो बनाई थी, जिन्होंने प्रधान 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 प्रावधान बनाए थे आज से इतने वर्ष पहले, उनका विजन देखिए कि कुछ स्थानों पर अनुमति नहीं दी जाएगी। जैसे यदि स्थान अस्वच्छ हो, गंदा हो, यदि स्थान सार्वजनिक प्रयोजन के लिए आरक्षित हो कि नहीं भाई ये मेले का स्थान है यहाँ हम नहीं देंगे, या अन्य कोई सार्वजनिक प्रयोजन हो सकता है। यदि स्थान नदी आदि बाढ़ की चपेट में आता हो, तो ये चीजें इतनी आदर्श हैं कि यदि इनका पालन हम करते हैं तो एक बेहतर बेहतर आवासीय व्यवस्था हम अपने Panchayat क्षेत्रों के लिए बना सकते हैं। देखिए नागरिकों के अधिकारों की बात, अभी हम बात कर रहे थे कि Panchayat के क्या अधिकार हो सकते हैं, कैसे वो अपनी शक्ति क्रियान्वित करती है। अब हमारा जो अधिनियम है वो इसी बीच में आदर्श उपविधि के बीच में ये व्यवस्था भी देता है कि भाई मैंने तो आवेदन कर दिया, अब gram panchayat की कार्यालयीन प्रक्रिया उतनी सशक्त नहीं है कि हो सकता है समय सीमा में वो उसका निराकरण ना कर सके, तो 45 दिन निर्धारित किए गए हैं। अगर मेरे द्वारा gram panchayat को आवेदन देके पावती ली गई है तो 45 दिन के अंतर्गत gram panchayat या तो मुझे परमिशन देगी या नहीं देगी, या मुझसे कुछ क्वेरी करेगी, प्रश्न पूछेगी, और अगर वो ऐसा कुछ भी नहीं करती है तो 46वें दिन मान लिया जाएगा कि अनुमति प्राप्त हो गई है और फिर मैं अपने भवन का निर्माण कर सकूंगा। अब फिर से देखिए Panchayat का एक और रोल इसमें दिखाई देता है कि मुझे अनुमति मिली और मैंने अनुमति से थोड़ा हटके या विपरीत औपचारिकता के लिए अनुमति ले ली और अब मैं अपने मनमर्जी से काम कर रहा हूं, तो ऐसी स्थिति में gram panchayat उस निर्माण कार्य को रोक सकती है। उसके लिए उसको सूचना देनी होगी और उस सूचना में उल्लेख करना होगा कि भाई आपको ये हमने अनुमति दी थी, इसके विपरीत जाकर के आपने ये कार्य किया है, इस कार्य को रोक दें या इस कार्य को अनुमति के अनुसार संपादित करें। अब है बिल्डिंग परमीशन की फीस। स्क्रीन पर उतना स्पष्ट नहीं दिख रहा होगा क्योंकि डाटा इस प्रकार का था कि हमने उसको टाइप करके और फिर दिखा करके और उसको वीडियो में सम्मिलित करने के स्थान पर सीधे अधिनियम के प्रावधान जहां प्रिंट थे उसी को कॉपी करके पेस्ट करके बताने की कोशिश की है, क्योंकि हम इस पूरे आदर्श उपविधि की अवधारणा के जो प्रावधान है उनको डिस्क्रिप्शन में, पीडीएफ में आपको उपलब्ध करा रहे हैं। तो आप यहाँ से समझ के और वहाँ से प्रिंट आउट लेकर के या वहाँ से सीधे डाउनलोड करके भी देख सकते हैं। तो यहाँ पर अब हम पहुँच गए हैं बिल्डिंग परमिशन की फीस की तरफ। ठीक है, तो ये जो अनुसूची एक है वो उपविधि का जो तीसरा हिस्सा था या, या उपविधि का जो तीसरी खंडिका थी उसके साथ उसका जो चौथा सेक्शन था उसमें ये सम्मिलित किया गया है। तो इसमें जो टेबल बनी हुई है उसमें नंबर दो कॉलम कह रहा है कि जो निर्माण है वो किस प्रकार का है। उसके बाद में तीसरा और चौथा जो कॉलम है वो निर्धारित करता है कि कितने वर्ग मीटर से कितने वर्ग मीटर तक और उतने पर कितनी निर्माण अनुज्ञा या भवन बिल्डिंग परमिशन की फीस लगेगी। तो आपको वर्ग मीटर से अगर कोई दिक्कत हो तो आप वर्ग मीटर को स्क्वायर फीट में भी कन्वर्ट कर सकते हैं। तो हमको अगर जो स्क्वायर फीट निकलेगा उससे वर्ग मीटर का हम लोग अपने यहाँ पर अपनी दरों को कैलकुलेट कर सकते हैं। तो सबसे पहले देखिए, जो भवन जो पूर्ण रूपेण निवास के लिए आरक्षित है, मतलब जो पूरी तरह से आवासीय भवन है, उसमें जो स्लैब दिए गए हैं, सबसे पहला स्लैब है जीरो वर्ग मीटर से और पचहत्तर वर्ग मीटर तक, उसमें दो सौ रुपये बिल्डिंग परमिशन फीस है। और इसी प्रकार से जो हम इसी इस पेज का जो आखिरी में देखते हैं वो बारह सौ इक्यावन वर्ग मीटर से पंद्रह सौ वर्ग मीटर तक जो सात हजार है। तो अब आप ये देखिए, इसके बाद फिर से आखिरी में जो स्लैब है वो है पच्चीस हजार। मतलब हम ये कह सकते हैं कि हमारी जो भवन अनुज्ञा या बिल्डिंग परमिशन की फीस है वो दो सौ रुपये से प्रारंभ होती है और पच्चीस हजार रुपये तक वो जाती है। ये तो हो गया आवासीय का। इसके बाद में जब अपन देखते हैं नंबर दो, वो लिख रहा है भवन जो दुकान, भंडार घर, कारखाना, व्यवहार या कारोबार चलाने अथवा किसी अन्य वाणिज्यिक या औद्योगिक प्रयोजन के लिए उपयोग किए जाते हैं। तो इसमें वो क्या कह रहे हैं कि मद क्रमांक एक में विनिर्दिष्ट फीस तथा ऐसी फीस की रकम का पचास प्रतिशत अतिरिक्त प्रभार, जिससे कि 2500 वर्ग मीटर से अधिक निर्मित क्षेत्र के लिए प्रभार फीस रुपए चालीस हजार होगी, मद क्रमांक एक में यथाविहित फीस। तो देखिए इसमें क्या हो रहा है कि अब आप इसको इसकी प्रकृति के हिसाब से और उस पर जोड़िएगा, किस पे, मद क्रमांक एक पर, चूंकि अपने आप में एक इतना ही विषय बहुत बड़ा है और वीडियो हमारा लंबा होता जा रहा है और ये अनुभव ये रहता है कि जैसे वीडियो पंद्रह मिनट से ज़्यादा होता है यूट्यूब पर फिर हमारे साथी लोग उसके ऊपर ध्यान नहीं देते हैं। अभी हम आज इस वीडियो को आपके साथ में पूरे प्रशासनिक प्रावधानों के साथ पूरा करते हैं और यदि आपको आवश्यक लगेगा तो इसकी फीस की जो गणना है उसके लिए हम पृथक से एक पाँच सात मिनट का वीडियो बना करके आपके साथ शेयर कर लेंगे। तो अभी केवल एक समझ विकसित करने के लिए हम इसके माध्यम से आगे बढ़ते हैं। इसी तरह से आप देखिए कि जो तीसरा नंबर है भवन जो किसी कारखाने के प्रशासनिक खंड के रूप में, प्रशासनिक खंड माने उसके कार्यालय के रूप में, उसकी दरें अलग है। इसी तरीके से जो भवन जो दुकान तथा निवास के प्रयोजन के लिए आरक्षित हो उसकी दरें अलग है। भवन जो सिनेमा या थिएटर के रूप में यहाँ पर लिखा हुआ है 800 तक की बैठक क्षमता के लिए 15,000, उससे अधिक बैठक क्षमता के लिए 25,000। भवन जो किसी सामाजिक धर्मा, धर्म, सांस्कृतिक प्रयोजन के लिए उसमें उसमें पचास टोटल का फीस का पचास प्रतिशत है, मतलब यहाँ उसको पचास प्रतिशत छूट दी गई है। इसके बाद ये सातवें नंबर के विद्यमान निर्मित क्षेत्र में अतिरिक्त परिवर्तन अथवा बाह्य परिवर्तन या परिवर्तन, इसके लिए उन्होंने जो मद क्रमांक एक, तीन और छह में वर्णित भवन के प्रत्येक मामले में रुपए पचास, यहाँ पर वो स्लैब आ गया। इसी तरीके से जब हम आठ नंबर, नौ नंबर, दस नंबर को देखते हैं, दसवां नंबर जो है पूरी तरह से बहुमंजिला भवन के लिए है। तो इनको आप एक बार देख लें और इस विशेष तौर पर इसके बिल्डिंग परमिशन की फीस के सेक्शन को हम लोग अगले एक और वीडियो में अगर आपकी अपेक्षा होगी तो हम उसमें प्रस्तुत कर देंगे। अब आ गया सबसे महत्वपूर्ण पार्ट, ठीक है। अब हम कहाँ पहुंच गए? हमारा बिल्डिंग परमिशन या भवन अनुज्ञा अधिनियम के अंतर्गत धारा 55 में आई या धारा 55 में प्रावधान किए गए। इसके बाद आदर्श उपविधियों प्रारंभ किए गए। अब एक और स्टेप है, एक चरण आगे बढ़ के ये सेवा शामिल हो चुकी है लोक सेवा गारंटी अधिनियम के अंतर्गत। वहां इसको सम्मिलित कर लिया गया है और सम्मिलित करने के साथ में अब इसमें इसको समय सीमा में, समय सीमा वही है जो पहले थी, अभी हम इसमें देखेंगे, लेकिन उस समय सीमा में यह सेवा दिया जाना अनिवार्य कर दिया गया है। अब आप ये देखिए, ये जो पत्र है 22 अगस्त 2017 का है, उसमें madhya pradesh ग्रामीण विकास की सेवा 16.8, 16.8 ग्रामीण क्षेत्रों में भवन निर्माण हेतु अनुज्ञा पत्र। तो ये चीज भी हम डिस्क्रिप्शन में आपको इसकी पीडीएफ कॉपी दे रहे हैं, लेकिन इसको अगर आप पढ़ते हैं, उपविधियों के साथ पढ़ते हैं, धारा के साथ पढ़ते हैं, तो तस्वीर पूरी तरह से क्लियर हो जाती है। अब ये देखिए, इसमें इसमें वही लिखा है, यहाँ अभी हम जो देख रहे थे कि ये पहला पेज है जो भवन अनुज्ञा वाले प्रक्रिया का, जो लोकसेवा गारंटी अधिनियम में आया, दूसरा पेज है, इसमें उसकी पूरी शर्तें बताई गई है। और इसके बाद में इसका जो एक तीसरा पेज है, देखिए ये भवन निर्माण अनुज्ञा हेतु आवेदन। मतलब अब जो व्यक्ति है जिसको आवेदन करना है, अभी इतने देर में आपके सामने ये आया हुआ है कि भाई किस आवेदन में करेगा, क्या प्रारूप होगा, तो जो लोक सेवा गारंटी अधिनियम में जब इसको सम्मिलित किया गया तो भवन निर्माण अनुज्ञा का ये आवेदन है। अब gram panchayat भवन अनुज्ञा किस प्रारूप में देगी, तो उसमें ये प्रारूप है, इसके अंतर्गत gram panchayat भवन अनुज्ञा जारी। तो इस प्रकार से हमारा जो बिल्डिंग परमिशन है, भवन अनुज्ञा की जो पूरी प्रक्रिया है, उसको हमने यहाँ आपको बताने की कोशिश की है। लेकिन यहाँ एक बात और आपके साथ साझा करना चाहेंगे कि ये जो प्रक्रिया है इसमें कुछ पिछले कुछ दिनों से जगह-जगह पर संशोधन प्रस्तावित हुए हैं और अभी अंतिम रूप में नहीं पहुंचे हैं। तो जब भी आप इससे, इसके आधार पर कोई कार्रवाई करने जा रहे हैं तो आज की स्थिति में तो जो चीज़ें अद्यतन रूप में इस वीडियो में आपके साथ साझा की गई हैं, लेकिन फिर भी अगर हमारे Panchayat के व्यक्तियों से पृथक व्यक्ति इस वीडियो के आधार पर अगर अपने कोई कार्रवाई को आगे बढ़ाना चाहते हैं तो फिर आपको कहीं ना कहीं संदर्भ के तौर पर अगर उस समय जब उसको देखेंगे वीडियो को, उस समय अगर कोई किसी प्रकार का कोई परिवर्तन हो गया है तो उस परिवर्तन के आधार पर ही उनको कार्रवाई करनी चाहिए, ऐसी अपेक्षा है। वीडियो को पूर्णता पर ले जाने के पहले एक बार फिर से हम पहुंच गए हैं उसी स्क्रीन पर जो हमारे अभी तक के सारे वीडियो में कहीं ना कहीं सम्मिलित हो जाती है। भवन अनुज्ञा या बिल्डिंग परमीशन भी कहीं ना कहीं gram panchayat के वित्तीय संसाधनों से जुड़ती है। और ये देखिए फीस और जुर्माना, अगर बिल्डिंग परमीशन की फीस आती है जो उस तालिका के अनुसार, तो वो gram panchayat के स्वयं के आय का स्रोत होगा, जुर्माना आता है तो वो भी सम्मिलित होगा। तो हमारे हमारे जो gram panchayat का प्रशासनिक अमला है या sachiv साहिबान या जनपद Panchayat की टीम जो उनसे काम लेती है, उनको इस परिदृश्य से भी बिल्डिंग परमीशन की प्रक्रिया को समझने और समझाने की आवश्यकता है। इस प्रकार एक नया विषय बिल्डिंग परमीशन, जिसको समझाने के लिए कई सारे आधार थे, कई सारी चीज़ें आपस में जुड़ती थी, अधिनियम की धारा भी थी, उपविधि भी थी, दूसरे नगरीय विकास के भी कुछ नियम कायदे कानून थे, उसके बाद फिर लोकसेवा गारंटी अधिनियम भी, कोशिश की कि इसको एक साथ बांध के एक आपके साथ चर्चा की जाए। बहुत सारी चीज़ें इसमें छूट भी गई होंगी, कुछ चीज़ें और विस्तार से बता दी गई होंगी। प्रयास ये था कि भवन अनुज्ञा के बारे में हमारे Panchayat के अमले के बीच में एक जागरूकता की स्थिति बने और यदि आम नागरिक इस तरफ पहल कर रहे हैं तो हमको उनसे ज़्यादा पहल करनी चाहिए और हमको इस व्यवस्था को Panchayat के एक व्यवस्थित आवास स्ट्रक्चर, पंचायतों के पंचायतों व्यवस्थित आवासीय स्ट्रक्चर तैयार करने के लिए और पंचायतों की आय बढ़ाने के लिए दोनों ही रूप से हमको इस इन प्रावधानों पर हम लोग विचार कर सकते हैं। उम्मीद है कि आपको हमारा ये प्रयास पसंद आया होगा। अगर आपने हमारे इस वीडियो को आखिरी तक देखा है तो निश्चित तौर पर हमको अच्छा लगेगा। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने अन्य पंचायतों के साथियों को भी सब्सक्राइब करने के लिए आप हमारी तरफ से आग्रह कर सकते हैं, अनुरोध कर सकते हैं। हम बहुत जल्दी ही एक नए विषय पर नया वीडियो लेकर के आपके साथ फिर से उपस्थित होंगे। तब तक के लिए नमस्कार, बहुत बहुत धन्यवाद।